सेहत और स्वास्ति के लिए फलों को काफी उपियोगी और फायदे मन माना जाता है। वज़ा यह है कि इनमें भरपूर मात्रा में पुशक ततुपाए जाते हैं। इसके विपरित आपको जानकर हैरानी होगी कि कुछ फल ऐसे हैं जिनके बीज के फायदे भी कम नहीं है। ऐसा ही कुछ पपीते के साथ भी है। सामान्य तोर पर लोग पपीते के बीजों को बेकार समझ कर फैक देते हैं। मगर पपीते के बीज के फाइदे इतने हैं जिन्हें जानने के बाद आप यह गलती दुबारा नहीं करेंगे ऐसे कई सवाल जो अक्सर आपके मन में आते हैं उनका जबाब आपको इस वीडियो के अंध तक मिल जाएगा जैसे पपीते के बीज के क्या-क्या फाइदे हैं पपीते के बीज के क्या नुकसान है इसका उपयोग कैसे और कितनी मात्रा में करनी चाहिए यहां हम पपीते के बीज खाने के फाइदे विस्तार से बताने जा रहे हैं ताकि शारीरिक स्वास्थ के लिए इसकी उप्योगिता को आसानी से समझा जा सके हलांकि यह समझना जरूरी है कि पपीते के बीज यहां दी जा रही समस्याओं में केवल रहत पहुचा सकते हैं इन समस्याओं का पूर्ण इलाज डॉक्टरी प्रामर्स पर ही निर्भर करता है पहला है पाचन शक्ति बढ़ाए पाचन शक्ति को बढ़ाने के साथ ही पाचन स्वास्त को बनाई रखने के मामले में पपीते के बीज उपियोगी साबित हो सकते हैं यह बात NCBI की बैफ साइट पर प्रकाशित मुर्गियों पर आधारित एक शोध से स्पस्ट होती है शोध में जिक्र मिलता है कि पपीते के बीज में एंटी हेलमेंटिक प्रभाव पाये जाता है जो पेट के कीडों से राहत दिलाने में मदद कर सकता है साथ ही इसमें पैपेन नाम का एक खाज तत्व पाये जाता है यह तत्व पाचन शक्ती को बढ़ाने में मदद कर सकता है वहीं एक अन्य स्टडी में भी माना गया है कि पाचन शक्ती को बढ़ाने में पपीते में मौजूद पैपेन मदद कर सकता है इसकी अलावा पेट के की इचान और के बीज पेट के कीड़ों से रहात दिलाने के साथ भी पाचन को बढ़ावा देने की उपाय के तौर पर मददगार हो सकते हैं दूसरा है कैंसर के जोखिम को कम करें यह कैंसर से परिट पैक्तियों के लिए प्रिट प्रड़े पेज्ट उप्योग्य साबित हो सकते हैं NCBI पर प्रकाशित पते की बीज से संबंध्त एक शोध में इस बात को सुआ ole शोध में जिक्र मिलता है कि पपी 1995 मасть फ्लेवो नॉइड तत्व पाए जाते हैं जो कीमो प्रवेंटिव प्रभाप्रदर्शित करते हैं इस तथे को देखते हुए यह माना जा सकता है कि कैंसर के जोखिम को कम करने में पपीते के बीज कुछ हद तक सहायक हो सकते हैं इसके बावजूद यह समझना जरूरी है कि कैंसर एक घातक और जानलेब बिमारी है जिसका इलाज डॉक्टरी सला से ही संभव है तीसरा है लीवर के स्वास्थ को बनाए रखें पपीते के बीज लीवर को सुरक्षा प्रदान करने के उपाय के तौर पर भी इस्तेमाल किये जा सकते हैं यह बात पपीते के बीज से जुड़े एक शोध से साफ होती ह शोध में पाया गया कि पपीते के बीज में हैप्टो प्रोटेक्टिव प्रभाव मौजूद होता है इस प्रभाव के कारण यह लीवर स्वास्थ को बनाए रखने में मददगार साबित हो सकते हैं फोर्थ है सर्दी और खासी में आराम दिलाए सर्दी और खासी की समस्या में भी पपीता के बीज के फायदे हासिल किये जा सकते हैं इस बात को दो अलग-अलग शोध के माध्यम से समझा जा सकता है पहले शोध में जिक्र मिलता है कि पपीता शरीर की प्रतिरोधक शमता को बढ़ा कर सर्दी और खासी में आराम दिला सकता है वहीं दूसरा सोध इस बात को स्पष्ट करता है कि पपीते की तरह ही पपीते के बीज में भी शरीर की प्रतिरोधक शमता बढ़ाने की शमता मौजूद होती है इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि पपीते की तरह ही पपीते के बीज भी शरीर की प्रतिरोधक शमता को बढ़ा कर शर्दी और खांसी की समस्या में राहत पहुचा सकते हैं हलाकि सीधे तोर पर इस सम्बन में कोई स्पस्ट प्रबान मौजूद नहीं होने के कारण यह कहना मुश्किल है कि पपीते के बीज इस समस्या में कितने प्रभावी साबित हो सकते हैं बढ़े हुए बजन को कंट्रोल करने के मामले में भी पपीते के बीज का सेबन उप्योगी हो सकता है इस बात की पूष्टी पपीते के बीज के पौडर से सम्मंधित एक शोध से होती है शोध में माना गया है कि पपीते के बीज के करीब 1.42 ग्राम पाउडर में वजन कम करने वाली दवा की एक गोली के बरावर वजन को कम करने वाला प्रभाव मजूध होता है इस आधार पर यह माना जा सकता है कि वजन को कम करने के उपाय के तोर पर पपीते के वीज सहायक हो सकते हैं छठा है सूजन को कम करे पपीते के वीज में अन्य औश्धिये गुणों के साथ ही एंटे इंफ्लामेटरी गुण भी पाया जाता है यह गुण पपीते के बीजों में मौजूद अलकिलाइड, पॉलिफिनॉल और फ्लेवोनॉइड तत्वों की कारण होता है इस गुण के कारण पपीता के बीज के फायदे त्वचा से संबंधित सूजन को कम करने में भी हासिल किये जा सकते हैं सात्वा है डाइबिटीज में सहायक डाइबिटीज से प्रियत बैक्तियों के लिए भी पपीते के बीज लावकारी शाबित हो सकते हैं यह बात पपीते के बीज पर आधारित एक शोध में साफ तोर पर स्वीकार की गई है शोध में माना गया है कि पपीते के बीज में मौजूद एंटि आक्सिडेंट प्रभाव मुक्त कणों को कम कर टाइप 2 डायबेटीज में सहायक हो सकता है इस तथ्य को देखते हुए यह माना जा सकता है कि मुक्त कणों के प्रभाव के कारण होने वाली डायबिटीज की समस्या को नियंतरित करने में पपीते के बीज मदद कर सकते हैं आठवा है बढ़े ब्लड प्रेशर को कम करें ब्लड प्रेशर की समस्या को दूर करने में भी पपीते के बीज के फायदे हासिल किये जा सकते हैं वजह यह है कि पपीते के बीज में अन्य औस्धिय गुणों के साथ ही एंटी हैपरटेंसिब प्रभाव पाया जाता है इस प्रभाव के कारण पपीते का बीज बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है और नाइन्थ है दिल की सेहत को रखे दुरूस्त पपीते के बीज का फायदा यह भी है कि यह टूटल कॉलेस्ट्रोल, ट्राइगल सिराइड और लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन को कम कर धमनी संबंधी हिर्दय जोखीमों को दूर रखने में मदद कर सकता है इस बात को पपीते से संबंधित एक शोध में सीधे तोर पर स्विकार किया गया है इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि पपीते के बीज के फायदे हिर्दय स्वास्थ को बनाए रखने में भी सहायक हो सकते हैं पपीते के बीज के नुकसान प्रजनन शम्ता को कमजोर कर सकता है पपीते के बीज में ब्लड शुगर को कम करने बाला प्रभाव पाया जाता है ऐसे में डियाविटेज की दवा लेने वाले लोगों को इसकी अधिक सेवन से बचना चाहिए पपीते का बीज ब्लड प्रेशर को कम करने में भी सहायक है ऐस में बीपी की दवा लेने वाले लोगों को इसका सेवन सापधानी के साथ करना चाहिए पपीते के बीज का अधिक मात्रा में सेवन डाइरिया का कारण भी बन सकता है पपीते के बीज का उपयोग अपने अउस्धिये गुणों के कारण पपीते के बीज के फाइदे हमें तभ के बताने जा रहे हैं यह तरीके कुछ इस प्रकार के हैं पपीते के पेश्ट को सुबह गुंगुने पानी में मिला कर पिया जा सकता है इसकी अलाबा पपीते के बीज के पाउडर को भी खाने के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है पपीते के बीज का स्वाद हलका होता है इसलिए इसे काली मिर्च के विकल्प के रूप में खाद में मिला कर भी उपयोग किया जा सकता है मात्रा सामान्य तोर पर दिन में करीब 10 ग्राम तक पपीते के बीज का सेवन किया जा सकता है अब आप जान गए होंगे पपीते के बीज के फायदे और नुकसान के बा हैं तो पेज को फॉलो कर लें और अपने हेल्थ और लाइफ स्टाइल को अपडेट रखने के लिए विजिट करें हमारा वेब साइट